हेलो एवरीवन, अगर आप एसएससी की तैयारी कर रहे हैं तो ये वाली खबर आपके लिए बहुत ही बढ़िया है कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के अंदर जो ministry of personnel and public grievances and pension है, उसमें वैकेंसी आई है एसएससी की सीजीएल की, जिसे हम कंबाइंड ग्रेजुएट लेवल बोलते हैं, उसकी 2023 की वैकेंसी आई है। इसकी ऑफिशियल वेबसाइट ssc.nic.in है। और आगे अगर हम चल के बात करें तो इसकी मेन चीज़ मैं आपको बता देता हूँ कि इसमें आपको हम ये डिस्कस करेंगे ये एज की कैलकुलेशन कैसे करेंगे, आपको किन चीज़ कौन कौन सी बुक्स पढ़नी है, इसमें किन एग्जाम फॉर्म भरते टाइम किन किन चीज़ों का ध्यान रखना है, और जो इन्होंने डेट दे रखी है इन सब अलग अलग डेट का क्या मतलब है, और जो आपके एग्ज़ाम जो पोस्ट की प्रीफरेंस आपको वो किस तरह से ध्यान रखनी है। तो इसमें सबसे पहले आपको जो फॉर्म भरने शुरू होंगे आपके, वो फॉर्म आपके अप्रैल से शुरू होंगे, तीन अप्रैल से, और जो लास्ट डेट रहेगी वो तीन मई तक रहेगी। जो फ जो रिसिप्ट जो पहली जो आपको दो पार्ट में रजिस्ट्रेशन था, पार्ट वन का रजिस्ट्रेशन आप तीन तारीख तक जमा, तीन तारीख तक आपको रजिस्ट्रेशन करना है। जो फीस जो आपको ऑनलाइन भरनी है वो चार तारीख तक भरनी है। जो ऑनलाइन चालान आपको जनरेट करना है चार तारीख तक करना है, और चालान भी आपको पाँच तारीख तक आपका भरना है। और इम्पोर्टेंट बात यह है कि इसमें जो टाइमिंग दे रखा है और रात के ग्यारह बजे तक का दे रखा है, ना कि बारह बजे तक का, ठीक है जी। तो फिर ये विंडो है, अगर आपके फॉर्म में कोई गलती होती है तो सात आठ तारीख के बीच में आप उस गलती को अपनी ठीक कर सकते हैं। एग्ज़ाम जो इसका होगा टेंटेटिव डेट इन्होंने जुलाई 2023 दे दी है, और जुलाई में आपको इसका एग्ज़ाम देखने को मिल जाएगा। Computer बेस आपका टेस्ट होगा, और जो टेंटेटिव शेड्यूल टू की का जो एग्ज़ाम है वो रहेगा आपका, उसको बाद में बताएंगे। लेकिन इसके चांसेस यही हैं कि जुलाई में ये पक्का हो जाएगा। इस बार क्यों हो जाएगा? क्योंकि इलेक्शन होने अगली बार, अगले साल। हेडक्वार्टर इसका यहीं लोधी रोड पे है। और बहुत बढ़िया बात तो ये है कि इसमें जो रिक्रूटमेंट है सब तरह की पोस्ट है इसमें, लेवल एट की भी हैं, लेवल सेवन की भी हैं, लेवल सिक्स की भी हैं, अलग अलग तरह की वैकेंसीज है। जैसे सबसे पहले जो लेवल एट की दो वैकेंसी इनके पास, एक तो इसको बोलते हैं असिस्टेंट ऑडिट ऑफिसर, और इससे इसमें आपकी एज चाहिए अठारह से तीस के बीच में। और ये जो पोस्ट है ये ग्रुप बी की पोस्ट है। ये मोस्टली इसकी पोस्ट जो रहती है ग्रुप बी और सी की रहती है, और ग्रुप बी की पोस्ट है इसकी, और नॉन गजटेड वो रहती है, गजटेड तो रहती है लेकिन नॉन मिनिस्ट्रियल रहती है, ठीक है जी। सारी पोस्ट ये नॉन मिनिस्ट्रियल रहेंगी ग्रुप बी की। और उसके बाद पहले असिस्टेंट ऑडिट ऑफिसर, फिर असिस्टेंट अकाउंट ऑफिसर, इन दोनों में क्या रहता है आपके पास चांसेस रहते हैं। इसमें से लेवल आपका एट का रहता है। फिर आपके जो वो हैं लेवल सेवन की वैकेंसीज आती हैं आपके पास, जिस लेवल एट में जो आपका बेसिक बेसिक रहेगा वो सैंतालीस छः सौ का रहेगा, और आपकी ग्रोस सैलरी नब्बे हज़ार के आसपास बन जाएगी इसमें। और ये जो है चवालीस नौ सौ वाले में इसमें आपकी अस्सी हज़ार के आसपास ग्रोस सैलरी बन जाएगी।
ठीक है जी। और इसमें ये भी ग्रुप बी की है, इसमें एज बीस से तीस मांगी, उसमें अठारह से तीस मांगी है। असिस्टेंट सेक्शन ऑफिसर, और ये इन देखो इनके यहाँ कहाँ कहाँ आपकी रिक्रूटमेंट होगी वो सारे भी दे रखे हैं। आपकी ये जो भी अच्छी है असिस्टेंट सेक्शन ऑफिसर की, ये आपकी सी एस एस में आपकी इसकी पोस्टिंग रहेगी। और फिर असिस्टेंट सेक्शन ऑफिसर आई बी में आपकी पोस्टिंग रहेगी, ग्रुप बी की है। असिस्टेंट सेक्शन ऑफिसर की मिनिस्ट्री ऑफ रेलवे में, assistant section officer external affair में रहेगी। फिर असिस्टेंट सेक्शन ऑफिसर की जो ए एफ एच क्यू ये भी। फिर उसके बाद हमारे पास आता है assistant section officer ministry of electronic information technology, इसमें एज आपकी अठारह से तीस मांगी जाएगी। फिर ऐसे असिस्टेंट सेक्शन ऑफिसर में अदर मिनिस्ट्री में इसमें अठारह से तीस। यहाँ पे एक बात ये आती है कि आपके पास यहाँ पे एक वैकेंसी आती है इनकम टैक्स इंस्पेक्टर की, इंस्पेक्टर ऑफ इनकम टैक्स जो सी बी डी टी में रहता है, central board of direct taxes में, वो ग्रुप सी की वैकेंसी इसमें अठारह से तीस आपकी एज मांगी जाएगी। फिर इंस्पेक्टर जो सेंट्रल एक्साइज में है और इंस, जो इंस्पेक्टर प्रिवेंटिव ऑफिसर होता है और जो इंस्पेक्टर जो एग्जामिनर होता है उनकी भी अठारह से तीस में मांगी गई है और ये ग्रुप बी में आएंगी। फिर असिस्टेंट इन्फोर्समेंट ऑफिसर जो होता है उसकी ग्रुप बी में आएगी, अठारह से तीस इसकी एज रहेगी। सब इंस्पेक्टर जो सी बी आई में मांगा गया है उसके बीस से तीस एज मांगी गई। इंस्पेक्टर पोस्ट है और department of post ministry of communication में ग्रुप बी की अठारह से तीस। Inspector national central bureau of narcotics में इसके, फिर इसके पास इनके पास कुछ वैकेंसीज ऐसी हैं जो लेवल सिक्स की हैं। जी लेवल सिक्स में आपकी जो सैलरी रहेगी वो पैंतीस मतलब बेसिक जो रहेगी इसमें पैंतीस हज़ार चार सौ से लेके और जो ग्रोस सैलरी आपकी इसमें सत्तर हज़ार के आसपास बन जाएगी। इसमें असिस्टेंट सेक्शन ऑफिसर जो अदर मिनिस्ट्री में निकली है अठारह से तीस, इनमें सब में अठारह से तीस मांगी गई है। लेकिन ये जो जूनियर स्टैटिकल ऑफिसर है नंबर चौबीस पे, ये इसकी जो ये एज अठारह से बत्तीस मांगी जाती है। इसमें आपकी अगर आपने बी कॉम किया तो अप्लाई कर सकते हैं। फिर ऐसी जैसे उन्नीस नंबर पे एग्जीक्यूटिव इंजीनियर की, उसके बाद रिसर्च असिस्टेंट की नेशनल ह्यूमन राइट कमीशन में निकली है ये वाली, और ग्रुप बी की रहती है। डिविजनल अकाउंटेंट की भी ये वहाँ पे है। फिर सब इंस्पेक्टर नेशनल इन्वेस्टिगेशन की ये में निकली है। सब इंस्पेक्टर जूनियर इंटेलिजेंस की ये मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर के अंदर आ, आता है, ये भी अच्छी पोस्ट मानते हैं। और फिर यहाँ पे लेबर उसकी आई है ग्रुप, आ, ये ग्रुप सी की पोस्ट शुरू हो गई ये लेवल फाइव से। और इसमें जैसे ऑडिटर की पोस्ट है, ऑडिटर कैग में है और अठारह से सत्ताईस ऑडिटर सी जी डी ए में है और ये भी अठारह से सत्ताईस। फिर ऑडिटर मिनिस्ट्री डिपार्टमेंट में अठारह से सत्ताईस अकाउंटेंट की पोस्ट निकली है, अकाउंटेंट कैग में अकाउंटेंट, कंट्रोलर ऑडिटर जनरल में उसमें अकाउंटेंट, उसमें जूनियर अकाउंटेंट, ये मिनिस्ट्री ऑफ डिपार्टमेंट में अठारह सत्ताईस इनकी एज मांगी गई है। फिर इसके बाद आता है हमारे पास पे लेवल फोर की वैकेंसी।
पोस्टल असिस्टेंट की वैकेंसी निकली है ग्रुप से ग्रुप सी में ही, ये भी मिनिस्ट्री ऑफ कम्युनिकेशन में अठारह से सत्ताईस, सीनियर सेक्रेटरीट की वैकेंसी भी अठारह से सत्ताईस एज रहेगी। और टैक्स, फिर इसके बाद ये टैक्स असिस्टेंट की वैकेंसी है, इन इनमें तो ये रहता है आपकी टाइपिंग वगैरह मांगते हैं इनमें। तो एक सब इंस्पेक्टर की वैकेंसी निकली है सेंट्रल ब्यूरो ऑफ नारकोटिक्स में, ये भी अच्छी पोस्ट मानते हैं। और अब इम्पोर्टेंट बात आती है पॉइंट जो तीन जो थ्री पॉइंट वन है उसमें बताते हैं कि साढ़े सात हज़ार करीब इसकी वैकेंसी है। There are approximately seven thousand five hundred vacancies, however vacancy may be determined due course. मतलब ड्यू कोर्स का मतलब ये है कि वैकेंसीज कम ज़्यादा हो सकती हैं, ठीक है जी। उसके बाद नेशनलिटी इंडियन होनी चाहिए फॉर्म भरने के लिए। एज लिमिटेड, एज लिमिट देखो अठारह से सत्ताईस मांगी गई है, कई जगह बीस से तीस मांगी गई है, कहीं अठारह से तीस मांगी गई है, कहीं अठारह से बत्तीस मांगी गई है। तो एज आपकी कैलकुलेट होगी वो दो आठ से कैलकुलेट होगी, मतलब दो अगस्त से कैलकुलेट होगी। दो अगस्त, दो अगस्त मान लो जो भी डेट आएगी, दो अगस्त छियानवे, दो अगस्त तिरानवे, दो अगस्त इक्यानवे, तो दो अगस्त से पहले इसके हिसाब से आपकी एज की कैलकुलेशन की जाएगी। फिर जो भी आपका रिलैक्सेशन है वो आपको उस हिसाब से मिल जाएगा।
लगाइएगा सर।
जी। फिर इसमें जो रिजर्वेशन रहता है वो अलग-अलग आपको मिल जाता है उस हिसाब से, ग्रुप सी में भी, इनमें भी। फिर अगर आपने कहीं पे जैसे मिलिट्री में पाँच साल की सर्विस की है एटलीस्ट, तो आपको अलग से रिजर्वेशन मिलता है, एक्स सर्विसमैन को अलग से रिजर्वेशन मिलता है, ये इसमें रहता है। एसएससी में आप देखोगे एग्ज़ाम देने जाओगे तो आपको एक्स सर्विसमैन भी वहाँ पे एग्ज़ाम देते मिलेंगे। तो इसके साथ साथ उनकी वैकेंसीज कुछ वो रहता है। एसेंशियल qualification देखो कुछ पोस्ट ऐसे हैं जैसे assistant audit officer, assistant account officer की जो पोस्ट हम आपने ऊपर देखी थी, उनके लिए आपको बैचलर डिग्री होनी चाहिए। फिर डिजायरेबल ये है कि आ, उसमें आपके पास कोर्स अकाउंटेंट हो या फिर मैनेज को जैसे कॉमर्स से या मास्टर डिग्री या ग्रेजुएट डिग्री कर रखी हो, फिर आपने एम बी इकोनॉमी से कर रखी हो, फिर या एम बी कर रखी हो फाइनेंस से, तो आपको डिजायरेबल में ये माना जाता है। स्टैटिकल ऑफिसर में आपकी रिकॉग्नाइज डिग्री होनी चाहिए, बैचलर डिग्री होनी चाहिए यानी स्ट्रीम से, और फिर सिक्सटी परसेंट मार्क्स प्लस टू में हो तो आप अप्लाई कर सकते हो, या फिर आपने स्टैटिक्स आपके पास सब्जेक्ट रहा हो तो अप्लाई कर सकते हो। इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर में भी यही आपके पास स्टैटिक्स होनी चाहिए। रिसर्च असिस्टेंट के लिए जो एनआरसी में निकली है उनके लिए इस तरह से अलग अलग प्रोविज़न इन्होंने दे रखे हैं वैकेंसी के हिसाब से। बाकी सब में ग्रेजुएट होना चाहिए आपके पास। और फॉर्म के लिए जो फ़ोटो का इन्होंने फॉर्मेट दे दिया, जब फो, फो, फॉर्म भरोगे तब फ़ोटो देख ले सकते हैं आप। अप्लीकेशन सौ रुपये की फ़ीस लगेगी, कुछ वो नहीं है। सौ रुपये की फ़ीस लगनी है। अगर आप वीमेन कैंडिडेट हैं, एस सी एस टी में आते हैं तो आपकी फ़ीस नहीं लगेगी।
ठीक है जी। वीडियो एप्लीकेशन के लिए ये है, वीडियो के अलग से दे रखा है इन्होंने। सेंटर देखो, मेन बात ये आती है सेंटर। सेंटर आपके ऑलमोस्ट अगर आप सेंट्रल रीजन रहते हो तो यहाँ पे ये, ये सेंटर मिल जाएंगे आपके। सेंट्रल यहाँ पे भागलपुर, मुजफ्फरपुर करके इस तरह से। और ईस्टर्न रीजन भरते हो तो पोर्ट ब्लेयर, धनबाद ये मिल जाएंगे आपको। और अगर आप कर्नाटका भरते हो तो ये यहाँ पे बेलगवी और बेंगलुरु ये इस तरह से आपको मिल जाएंगे। अगर आप मध्य प्रदेश मध्य प्रदेश सब रीजन भरते हो तो भोपाल, ग्वालियर ये मिलेंगे आपको। और नॉर्थ ईस्टर्न रीजन भरते हो तो ईटानगर, डिब्रूगढ़ ये सारे मिलेंगे आपको। नॉर्थ रीजन भरते हो तो आपको देहरादून, हल्द्वानी, मेन में मेन मेन जितनी भी स्टेट कैपिटल हैं और मेन मेन जितनी भी सिटी आपको सब मिल जाएंगे। नॉर्थ वेस्टर्न में भरते हो तो आपको हम चंडीगढ़, मोहाली, हमीरपुर, शिमला ये मिल जाएंगे। साउथ सदर्न रीजन में अगर बात करेंगे तो चिराला, गुंटूर, काकीनाडा ये सारे आपको सेंटर मिल जाएंगे। फिर वेस्टर्न रीजन में इसी तरह से करके मुंबई और पणजी, अहमदाबाद ये आपको सेंटर मिलेंगे। टेस्ट दो तरह से होंगे, दोनों Computer बेस्ड टेस्ट इसमें आपके रहने वाले हैं। फिर सिलेबस आपको ये पता ही है कि सिलेबस इसमें जो पेपर जो रहता है जिसमें पहले रीजनिंग रहती है, फिर उसके बाद जनरल अवेयरनेस रहती है, फिर क्वांटिटेटिव मैथमेटिक्स बोलते हैं जिसे हम, वो रहेगा पोर्शन, फिर इंग्लिश कंप्रीहेंसिव रहेंगे, ये आपका रहेगा, एक घंटे का रहेगा और 200 नंबर का रहेंगे, सौ सौ क्वेश्चन आएंगे, 200 नंबर के रहेंगे। और इनके लिए इनके लिए अगर आपको पीडीएफ में बुक चाहिए तो आप मुझे कमेंट करके बता सकते हैं। There will be negative marking point, मतलब ये है कि वन फोर्थ आपकी नेगेटिव मार्किंग रहेगी। और जो सेकंड टायर का जो एग्ज़ाम रहेगा उसमें भी ऐसे ही है, मैथमेटिक्स और रीजनिंग के क्वेश्चन रहेंगे आपके, साठ क्वेश्चन रहेंगे, एक सौ अस्सी नंबर रहेंगे उनके, और दो दो घंटे पंद्रह मिनट का सेशन रहेगा। इसी तरह से इंग्लिश इंग्लिश का लैंग्वेज का और कंप्रीहेंशन का भी पैंतालीस क्वेश्चन आएंगे, दो सौ दस नंबर का ये रहेगा, सत्तर और एक सौ तीस क्वेश्चन रहेंगे आपके, और ये दो सौ दस और एक सौ अस्सी मिला के और तीन सौ नब्बे इस इनके नंबर बनेंगे आपके। फिर इसमें सेक्शन थ्री में आपकी Computer की नॉलेज चेक की जाएगी, और फिर डाटा एंट्री की के लिए स्पीड वगैरह ये चेक करते हैं। जिनका स्टैटिक्स का है उनका दो सौ नंबर का पेपर अलग से होगा, जिनका general studies economics and finance का पेपर थ्री का ये दो सौ नंबर का, ये उन जिनके जिन्होंने स्पेशल वो वो फॉर्म वो भरे हैं स्टैटिकल ऑफिसर की और ये भरे उनके लिए अलग से होगा। मॉड्यूल वन में देखो आपका ये रहेगा, मैथमेटिक्स और रीजनिंग रहेगी, फिर जनरल इंटेलिजेंस ये चीज़ें रहनी है। फिर उसके बाद जो सेक्शन टू में आपकी जनरल इंग्लिश और जनरल अवेयरनेस और ये रहना है, Computer नॉलेज और डाटा एंट्री ऑपरेटर के लिए उनका टेस्ट रहने वाला है, टाइपिंग टेस्ट वाला मान के।
टाइपिंग टेस्ट में टाइपिंग की स्किल, एक ना पर्टिकुलर सॉफ्टवेयर आता है जिसमें जिस जो जिस पे वो आपकी टाइपिंग का टेस्ट लेंगे, तो वो वाला आप उसी पे तैयारी करें, जैसे मार्केट से ले आएँ तो। ये इनमें मैथ में मैथ और रीजनिंग में आपका क्या क्या आएगा ये इन्होंने यहाँ पे दे रखा है। एनालॉजी आएगी, सिस्टमेटिक नंबर, ये सारी चीज़ें आएंगी, पजल्स, तो आपको बुक मिल जाएगी मार्केट से, इतने नोट्स मिलते हैं। जनरल अवेयरनेस में मोस्टली आप इनका जो फोकस रहता है जी एसएससी में साइंस के क्वेश्चन थोड़े से मतलब इसमें क्वेश्चन आसान आते हैं लेकिन साइंस के क्वेश्चन ज़्यादा आते हैं, फैक्चुअल क्वेश्चन इनमें रहते हैं। क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड में मैथ में इनमें एडवांस और जो बेसिक है दोनों मैथ इसमें आते हैं। ट्रिग्नोमेट्री बात करें हम, जैसे ट्रिग्नोमेट्री रेशियो गया, degree, radiation measurement, standard identity, कम, ये सारी चीज़ें रहती हैं। इंग्लिश में भी आपको ग्रामर और जो कंप्रीहेंशन दोनों आने चाहिए। और इंडिकेट ये जो सिलेबस है, फिर इसमें मैथमेटिक्स में इन्होंने ये बता दिया कंप्यूटेशन, वॉल नंबर, ये फंडामेंटल ऑपरेशन इसमें, और उसके बाद अलजेब्रा, जियोमेट्री, मेंसुरेशन, ये सारी चीज़ें, ट्रिग्नोमेट्री, स्टैटिस्टिक्स की प्रोबेबिलिटी और ये सारी चीज़ें आपकी आएंगी। और रीजनिंग में भी आपका अच्छी खासी रीजनिंग आती है इसमें, ठीक है जी। Computer में आपका जो Computer का बेसिक है, इस प्रोसेसिंग है, सॉफ्टवेयर वर्किंग है, इंटरनेट है, ईमेल है, बेसिक वर्किंग, ये सारा Computer में रहेगा। स्टैटिक्स में क्लासिफिकेशन, प्रेजेंटेशन और मेजरमेंट, सेंट्रल टेंडेंसी, एक किस्म से एक एक पूरी एक जो साल का सब्जेक्ट सिलेबस है वो सारा सैम्पलिंग, स्टैटिस्टिक्स, ये सारी चीज़ें आएंगी, variance, time series analysis, index. और फाइनेंस के लिए बात करें तो accounting and basic concept of accounting आएंगी। Economics के लिए कंट्रोलर ऑडिटर के लिए जो बेसिक रोल हैं वो सारी चीज़ें आपको पता होनी चाहिए। फिर एडमिशन ऑफ एग्जामिनेशन, ये सारे इन्होंने यहाँ पे दे दिए। आधार कार्ड वगैरह ये आपको लेके जाना अपने साथ। देखो ये यहाँ पे अच्छी बात बत, एक अच्छी बात क्या है, ये मतलब एक मेन बात है यहाँ पे फिजिकल स्टैंडर्ड की ज़रूरत पड़ेगी। जैसे इंस्पेक्टर एक्साइज में इंस्पेक्टर की जो पोस्ट है और सब इंस्पेक्टर की जो पोस्ट है वहाँ पे आपको फिजिकल स्टैंडर्ड की ज़रूरत पड़ेगी, ठीक है जी। फिजिकल स्टैंडर्ड क्या रहेगा वो आगे चल के मैं आपको बताता हूँ। और आपके पास अपनी सारी डिग्री और डिप्लोमा जो भी आप क्लेम करते हो होने चाहिए। टायर वन में इतने इतने नंबर, ये बहुत बढ़िया बात है। देखो जैसे जो टायर वन है, सेक्शन वन है, सेक्शन टू है, मॉड्यूल वन है और सेक्शन थ्री है, पेपर वन, जो इनमें जो आपका नंबर है, जो मिनिमम नंबर इतने आने चाहिए थर्टी परसेंट और twenty five percent, thirty percent general के लिए, twenty five percent E W S के लिए, ओ बी सी के लिए और अदर कैटेगरी के लिए ट्वेंटी परसेंट मिनिमम नंबर आने चाहिए। इसी तरह से जो मिनिमम क्वालिफिकेशन के लिए जो उसमें इसमें भी यही है, maximum percentage error allowed in the module, जो मॉड्यूल टू है उसमें जो एरर अलाउड है बीस परसेंट, पच्चीस परसेंट और तीस परसेंट एरर अलाउड है उसमें। ये नहीं कि आपके नंबर आ रहे हैं तो एरर आप करते ही जा रहे हो, ये नहीं।
और फिर भी अगर आपको कोई क्वेरी रहती है कि आपको कुछ आपके दिमाग में है, आप पूछना चाहते हैं तो पूछ सकते हैं। अगर आपको कोई बुक पीडीएफ में चाहिए तो भी आप मुझे कमेंट करके बता सकते हैं। और अगर आप कुछ गड़बड़ करते हो तो ये, ये उन्होंने सज़ा दे रखी है, वो डिबार कर देंगे आपको ये, तो ऐसा काम करना ही क्यों। ये फिर उन्होंने सर्टिफिकेट वगैरह दे दिए। तो अगर आ, बस इतना इसमें मेन मेन है। अगर आपकी कोई क्वेरी है तो आप मुझे कमेंट करके पूछ सकते हैं। इस वीडियो में इतना ही। Thanks, have a nice day.